आज के दौर में इंसान के चारों तरफ इलेक्ट्रॉनिक्स की चीज़ों की भरमार है। ये इलेक्ट्रॉनिक्स की जो चीज़ें हैं जैसे मोबाइल, लैपटॉप या फिर कहें ईवी यानी कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स जो फिलहाल आजकल बूम में चल रही हैं, इन सभी चीज़ों के बगैर इंसान 24 घंटे तो क्या 24 मिनट भी बिताना मुश्किल समझता है। इन सभी चीज़ों का जो पावर का जो मेन सोर्स है वो Lithium-ion battery है। नाम से ही पता चल रहा है कि Lithium-ion battery का जो मेन कंपोनेंट है वो है लिथियम, जो कि पृथ्वी पे अच्छे खासे अमाउंट पे मौजूद है। ये लिथियम हमारे पृथ्वी पर नमक के मैदान, खारे पानी की झील या फिर कहे अंडरग्राउंड वाटर में मौजूद है। कई जगहों से इसे निकालना आसान तो कई जगहों से निकालना काफ़ी मुश्किल है। साउथ अमेरिका में दुनिया का आधे से ज़्यादा लिथियम मौजूद है। यहाँ के खारे पानी को झीलों में लिथियम आसानी से निकाला जा रहा है, लेकिन एक एवरेज ईवी कार के बैटरी में जितना लिथियम लगता है उतना लिथियम निकालने के लिए लगभग तीन से बारह हज़ार तक लीटर तक का जो पानी है वो खर्च कर देते हैं हम। अगर ऐसा ही चलता रहा तो वहाँ की जो झीलें हैं पाँच से छः सालों में सूख जाएंगी। इसके अलावा दूसरा देश जर्मनी के पास लगभग 27 लाख टन का लिथियम का भंडार है, जो वहाँ के राइन नदी के ज़मीन के नीचे मौजूद है। नदी के ज़मीन के नीचे का जो खारा पानी है उसको निकाल कर वहाँ से लिथियम पाया तो जा सकता है, लेकिन यहाँ पर एक समस्या है। उस खारे पानी के साथ मीठे पानी भी खर्च होगा, जो कि उस लिथियम की एक बहुत बड़ी कीमत होगी और इसके चलते अंडरग्राउंड वाटर का लेवल भी गिर जाएगा। आपको बता दूं कि एक टन लिथियम बनाने में लगभग 2.2 मिलियन लीटर पानी खर्च होता है। एक सर्वे में पता चला है कि ईवी का जब हम यूज़ करते हैं तो लगभग वो 50 ग्राम CO2 पर किलोमीटर निकालता है। वही डीजल इंजन लगभग 120 ग्राम CO2 पर किलोमीटर निकालता है। लेकिन जब बात आती है प्रोडक्शन की, नतीजा कुछ उल्टा है। ईवी के उत्पादन में 70 ग्राम CO2 पर किलोमीटर, वहीं डीजल इंजन में 30 ग्राम CO2 पर किलोमीटर जनरेट होता है। Lithium-ion battery का एक अल्टरनेट ऑप्शन अभी तक तो पैदा नहीं हुआ है सिवाय उसके रिसाइकलिंग के। अब रिसाइकलिंग Lithium-ion battery का एक अच्छा खासा खर्चीला आ, क्या बोलते हैं प्रोसेस है, जिसके कारण फिलहाल साइंटिस्ट इस पर ध्यान नहीं दे रहे हैं। क्योंकि लिथियम हमारे अर्थ पर एक इजी रूप में हमको मिल जा रहा है करके हम रिसाइकलिंग पे उस पर ज़्यादा ध्यान नहीं दे रहे हैं। लेकिन आखिर कब तक?